प्यारे विद्यार्थियों, communication के दूसरे lecture में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि communication की कितनी टाइप्स हैं, कितने तरह का communication होता है, सूचना का संचार की कौन कौन सी किस्में हैं। देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहली किस्म है वो है formal communication. Formal communication का मतलब यह है कि जब किसी कंपनी में एक ऑफिसर अपने एम्प्लॉइज को सूचना देता है तो इस communication को हम formal communication कहेंगे, या उसका एम्प्लॉय अपने ऑफिसर को communication देता है तो भी उसे formal communication कहेंगे। यदि दो एम्प्लॉय आपस में सूचना का एक्सचेंज करते हैं, किसी भी तरह की सूचना का एक्सचेंज करते हैं, तो भी वह formal communication होगा। नंबर दो पे आ जाइए कि informal communication. देखो, formal communication में तो हमने देखा था कि जैसे अकाउंटेंट अपने अकाउंट्स असिस्टेंट को कोई बात बताता है, लिखकर बताता है, बोलकर बताता है, जिस तरीके से मर्जी बताता है, तो तो वो है formal communication. Informal communication में क्या है कि formal communication की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और राइट्स हैं वो इसमें नहीं आते। मान लीजिए मैं आपको टीचिंग कर रहा हूँ, ना तो मैं स्कूल में आपको पढ़ा रहा हूँ, ना ही किसी कॉलेज में, मैं एक informal रूप से आपको टीच कर रहा हूँ, तो जो मेरा communication होगा आपसे वो informal communication होगा। और आज के युग में informal communication बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, formal communication से भी ज़्यादा, क्योंकि एम्प्लॉई informal रूप से वो बात कह सकते हैं जो formal रूप में नहीं कह सकते। मेरे पास बहुत सारी ईमेल्स आती हैं, बहुत सारा डाटा आता है, एज ए informal लेक्चरर मैं उनको सॉल्व करता हूँ, उनको बहुत खुशी होती है, बहुत सारा एप्रिसिएशन प्राप्त होता है तथा काम करने में बहुत ही सेटिस्फेक्शन प्राप्त होता है। तो informal communication आप देख सकते हो फेसबुक पे लोग किसी खास विषय वस्तु पे अपनी नाराज़गी बताते हैं, एक फ़ोटो लगा देंगे कि उस फोटो का यही मीनिंग होगा कि करप्शन इंक्रीज हो रहा है, तो बहुत सारे हजारों नहीं कई हजार कमेंट्स आ जाते हैं। तो informal communication होना एक कंपनी में आवश्यक है। तीसरे नंबर पे आ जाते हैं oral communication.
informal communication जो था वो ज़्यादातर oral communication में चलता है। जैसे हम बात बात में किसी को कोई सुजेशन दे देते हैं, इसको कहते हैं ग्रेप वाइन। informal communication को क्या कहते हैं? Grape wine. आपने अंगूर की बेल देखी होगी ना, तो उसका ग्रोथ कैसे होता है, कहीं भी चली जाती है। तो ग्रेप वाइन जो communication है informal, वो oral होता है, जुबानी होता है, बोल के कहते हैं। मैं आपसे आ, बोल के आ, व्यक्त कर रहा हूँ, तो इस communication में सीखने का काफ़ी मौका मिलता है। और in last written communication, written communication से व्यक्ति बाउंड हो जाता है। आपने जो ऑर्डर written में दे दिया तो वो एक प्रूफ है कि ये मैंने ऑर्डर दिया था, आपने एक्सेप्ट किया या नहीं किया ये बात अलग है। ऐसे ही किसी ने कंप्लेंट written में दी तो उसके पास प्रूफ है कि मैंने written में कंप्लेंट दी थी और अभी तक इसका सोल्यूशन क्यों नहीं आया। तो written जब हम जजमेंट करते हैं, जब डिसीजन लिया जाता है, तो written communication एक प्रूफ के रूप में होता है। जितने भी हमारी बैलेंस शीट है, इनकम स्टेटमेंट है, ये ये भी एक communication का हिस्सा है। तो ये written में होते हैं, इसलिए हमें आ, अपन, अपना कितनी फाइनेंशियल पोजीशन है, कितनी इनकम पोजीशन है, ये बताने में काफ़ी आसानी होती है। तो आज हमने सीखा चार तरह का communication होता है। पहला formal communication, दूसरा informal communication, तीसरा oral communication, चौथा written communication. आगे हम आपको सिखाएंगे कि communication में क्या क्या मुश्किलें आती हैं। धन्यवाद।